राम राम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे होंगे और अपना पढ़ाई पूरे तन मन से कर रहे होंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज ट्वेल्थ का मैथ का सेशन। बहुत बच्चा का ये डिमांड था कि सर अब एग्जाम नज़दीक आ गया है, कुछ ऐसा कीजिए कि एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए और जल्दी एक ऐसा वीडियो बनाइए कि प्रॉपर वो NCERT कवर हो जाए, क्वेश्चन बैंक कवर हो जाए और मेरा एग्जाम में क्वेश्चन ना छूटे। उसी के बेस्ट पे आप लोगों के बीच आए हैं और आज से डेली आपको 12 बजे दिन में, ठीक है, आपको एक वीडियो मिलेगा, उसको आप प्यार से देखिएगा और पूरे वीडियो को रेगुलर देखिए, आपका बोर्ड का बेहतरीन तैयारी हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका इस पे आप देख भी रहे होंगे कि आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन स्टार्ट होने वाला है और इसमें खास बात यह है कि पहले तो आपको हम पढ़ाएंगे, दूसरा बात आपको यह दिखाएंगे कि बोर्ड में कब कितना क्वेश्चन आया, ठीक है, फिर क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चन कराएंगे। आपको मैं बता दूं कि आप यहां देख रहे हैं कुछ स्लाइड पे लिखा हुआ है पूछे गए प्रश्नों की संख्या को दिखाई दे रहा होगा। पूरे हम स्लाइड बना लिए हैं कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, आपको डायरेक्ट यहां से मिल जाए जानकारी। यहां वर्ष ईयर लिखा हुआ है, यहां ऑब्जेक्टिव और ये टू मार्क्स वाला, ये फाइव मार्क्स वाला, ये ऑब्जेक्टिव है, ये टू मार्क्स वाला है, ये फाइव मार्क्स वाला है। अब गौर कीजिएगा बातों को, 2011 में ना केवल दो ऑब्जेक्टिव आया था इनवर्स ट्रिगो फंक्शन, दो नंबर वाला केवल एक क्वेश्चन आया था और पांच नंबर वाला एक क्वेश्चन आया था। यानी इनवर्स ट्रिगो से 2011 में लॉन्ग शॉर्ट और मतलब बड़ा क्वेश्चन भी आया था। अब बात कीजिए 2012 में केवल दो ऑब्जेक्टिव, दो गो दो क्वेश्चन टू मार्क्स के, और यहाँ पे पांच नंबरिया क्वेश्चन अर्थात लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पूछा। 2012-13 में नहीं पूछा। आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बहुत बेहतरीन चीज है, आपको काम देगा, इतना काम देगा कि जब आप तैयारी के लिए बैठेंगे ना तो आपको एक बार में पता चल जाएगा कि इस चैप्टर से कब कब कितने कितने प्रश्न आए हैं। देखिए 2020 का देखिए तीन ऑब्जेक्टिव, एक टू मार्क्स वाला और एक फाइव मार्क्स वाला। 2021 देखिए तेरह गो ऑब्जेक्टिव, देखिए गौर से तेरह ऑब्जेक्टिव, टू दो गो दो नंबरिया, एक गो फाइव मार्क्स। यानी ये चैप्टर आपके एग्जाम में आप देख सकते हैं कि 10 नंबर का एवरेज मेंटेन कर रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको पूरा बस इतना में मिल गया पूरा निचोड़, ठीक। अब स्टार्ट करते हैं कि पढ़ना कैसे है, कैसे पढ़े कि सारा क्वेश्चन बने। स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे उम्मीद करते हैं। तो हम यूनिवर्सिटी को आपको पढ़ाएंगे अभी के अभी जस्ट, बस आप ना एक कॉपी पेन ले लीजिए और आराम से बैठ जाइए और देखिए कि यूनिवर्सिटी को चुटकी में आपसे बन जाएगा और अभी के अभी बन जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का जो सेशन है वो, ठीक है।
आपको पता है कि आप क्या पढ़ने वाले हैं, शॉर्ट में बोलते हैं I T F, inverse trigo function. ठीक है, पहले मैं आपको बताऊं कि इनवर्स ट्रिगो फंक्शन होता क्या है। ठीक है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इनवर्स ट्रिगो फंक्शन होता क्या है। आपसे अगर ये पूछा जाए, ध्यान से बोलिएगा कि साइन थर्टी, साइन तीस डिग्री का मान आपसे पूछा जाए, साइन पैंतालीस डिग्री का मान आपसे पूछा जाए, आपसे पूछा जाए साइन तीस डिग्री का मान, बोलेंगे सर ये तो हम टेंथ में पढ़ रखे हैं। हाँ वही चीज है, कोई नया चीज नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा चीज है, आप आराम से समझिए। आपसे साइन तीस का मान पूछेगा, आप तुरंत बोलेंगे वन बटा टू, साइन पैंतालीस बोलेंगे वन बाई रूट टू, और टेन तीस बोलेंगे वन बाई रूट थ्री। अच्छा, ये टेंथ में ऐसा पढ़े हैं ना? आज टेंथ में ऐसा पढ़े हैं? जी सर पढ़े हैं। ट्वेल्थ में कुछ नहीं पढ़ना है, तो अब देखिए ट्वेल्थ में क्या पढ़ना है। जिस प्रकार से छोटा बच्चा को सिखाया जाता है कि आपका बिहार का राजधानी कहाँ है, तुरंत तो लड़का बोलता है पटना। थोड़ा सा जब लड़का का दिमाग चेक करना होता है तो उसे ये पूछा जाता है कि पटना किसकी राजधानी है, तो लड़का सोच के बोलता है बिहार की। उसी प्रकार से साइन तीस का मान हाफ, साइन पैंतालीस का मान वन बाई रूट टू। अब आप थोड़ा सा टेंथ से ट्वेल्थ में आ गए हैं, तो आपसे अब क्या पूछेगा पता है? अब वो साइन तीस का मान नहीं पूछेगा, बोलेगा कि साइन में कितना डिग्री, कितना डिग्री का मान एक बटा दो। बात को पलट दिया, साइन तीस का मान हाफ, अब बोल रहा है कि साइन में कितना डिग्री का मान हाफ, तो आप सोचेंगे कि साइन तीस का मान हाफ यानी साइन में कितना डिग्री का मान हाफ, तो आप तीस बोल देंगे। ठीक है, तीस डिग्री आ गया। अब इसी चीज को ना एक नया फंक्शन पर बनाया गया, यानी ट्रिगो फंक्शन। ये है ट्रिगो फंक्शन, कौन फंक्शन? Trigonometrical function. अब इसी में आया इनवर्स ट्रिगो फंक्शन जो ट्वेल्थ में पढ़ना है। अब आप धीरे धीरे चीजों को रिलेट कर रहे हैं। तो क्या हुआ कि जो में कितना डिग्री का मान ऐसे ना पूछ के ऐसे पूछा गया कि साइन, ये हो गया इनवर्स, इसका मतलब हुआ साइन इनवर्स। ठीक है, और यहां आप तीस डिग्री लिख के लिखेगा एक बटा दो, तो आपको यह समझना है कि साइन में एक बटा दो कितना डिग्री पर, तो तुरंत बोलेंगे सर तीस डिग्री पर। ठीक है, अब देखिए क्या पूछेगा, sine inverse one by root two, इसका मतलब हुआ sine inverse one by root two का मतलब हुआ कि साइन कितना डिग्री का मान, साइन कितना डिग्री का मान वन बाई रूट टू, तो आप बोलेंगे सर पैंतालीस डिग्री का मान।
One by root two. अब आप चीजों को समझ रहे होंगे, यानी जो आप सीधा पर है ना उसी का अपोजिट करके पूछेगा, बनाना है, यही तो है इनवर्स ट्रिगो फंक्शन। अब इसके बीच में ना थोड़ा सा गहराई है, थोड़ा सा यहाँ पे गहराई है, उसको थोड़ा सा झलक दिखाते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, पूरा चैप्टर समझ में आने वाला है। ठीक, अब देखिए हम क्या बोलते हैं, ध्यान से सुनिएगा, हम क्या बोल रहे हैं ध्यान से सुनिएगा। अगर आप सोचेंगे कि इनवर्स ट्रिगो फंक्शन, थोड़ा सा यहां ध्यान देने वाली बात है, इनवर्स ट्रिगो फंक्शन बहुत इजी सा चैप्टर है। इनवर्स ट्रिगो फंक्शन पहले नंबर ट्रिगो फंक्शन जो है सर इन्वर्टेबल है ही नहीं, मतलब जो ट्रिगो फंक्शन है, ये ट्रिगो फंक्शन जो है नॉट इन्वर्टेबल, इन्वर्टेबल। अब बोलेंगे ये क्या बोल रहे हैं आप, अभी जस्ट आपने इन्वर्स निकाल के दिखाया था कि साइन इनवर्स वन बाई टू, तो आपने तीस बताया था, और अभी आपने बोल रहा है कि ट्रिगो फंक्शन नॉट इन्वर्टेबल, ये इन्वर्टेबल होता ही नहीं है, तो इसका इन्वर्ट, इन्वर्स वैल्यू आप कैसे निकाले। अब बता रहे चीजों को समझिएगा। जैसे होता क्या है ना कि साइन नॉट इन्वर्टेबल यानी ट्रिगो फंक्शन इन्वर्टेबल नहीं है। क्यों नहीं है ये जानते हैं। जैसे आप देखे होंगे पढ़े होंगे कि साइन में, समझिएगा अच्छा से, साइन साइन साठ का मान कितना हुआ, आप बोलेंगे रूट थ्री बाई टू, जानते भी हैं। और साइन 120 डिग्री का मान कितना, आप बोलेंगे इसका भी मान उतना ही होता है। आप देख सकते हैं चार्ट पेपर कहीं निकाल के, साइन साठ के मान root three by two, sine एक सौ बीस के मान रूट थ्री बाई टू। अगर ये ठीक है, ये तो ठीक है ना, हाँ ये ठीक है सर। अगर मैं आपसे ये बोलूं कि साइन इनवर्स में रूट थ्री बाई टू, तो अब आपको कंफ्यूजन हो जाएगा कि ये साइन में रूट थ्री बाई टू तो साठ डिग्री पर भी आ जाएगा और 120 डिग्री पर आ जाएगा, यानी इसका आंसर होने लगा साठ डिग्री और 120 डिग्री। अब बच्चा कौन बोलेगा भाई, इसका साइन इनवर्स का तो मतलब हम सिखाए हैं कि साइन में रूट थ्री बाई टू कितना डिग्री पर, तो आपने रट के आया है कि साठ पर भी और 120 पर भी, तो इसका आंसर साठ एक सौ बीस दोनों हो रहा है। इसका मतलब ट्रिगो फंक्शन नॉट इन्वर्टेबल, तो इसका इन्वर्स नहीं पॉसिबल है, नहीं है। इसको इन्वर्टेबल बनाया जाता है, जो कि पूरे बेसिक क्लास नहीं चल रहा है। यहाँ आपको point by point twelfth board का तैयारी कराया जा रहा है, मतलब आपको सब चीज बताया जाएगा लेकिन शॉर्ट में, ठीक है। चलिए, इन्वर्टेबल बनाया जाता है, अर्थात sine cos tan cosec sec को इन्वर्टेबल बनाया जाता है। और इन्वर्टेबल बनता कैसे है, तो इन्वर्टेबल होने के लिए फंक्शन को बाइजेक्टिव होना पड़ेगा। अच्छा, फंक्शन को क्या होना पड़ेगा, बाइजेक्टिव। क्या होना पड़ेगा, देखिए ध्यान से, बाइजेक्टिव, बाइजेक्टिव यानी कोई फंक्शन इन्वर्टेबल तब होगा जब पहले वो बाइजेक्टिव होगा। और बाइजेक्टिव कब होगा, जब वो वन वन इलेवेंथ में पढ़े होंगे, वन वन फंक्शन और ऑन टू फंक्शन।
ये दोनों फंक्शन को मिला जुल, जब दोनों function one one function onto function को मिलाते हैं तो बन जा, बनता है बाइजेक्टिव फंक्शन, और जो बाइजेक्टिव होगा उसी का इन्वर्टेबल होगा, ठीक है। तो इसीलिए ना सुनिएगा ध्यान से, इसीलिए बाइजेक्टिव फंक्शन बनाना पड़ेगा पहले। तो बाइजेक्टिव बनाने के लिए क्या होना पड़ेगा, वन वन ऑन टू। अब पूरे क्वेश्चन को बाइजेक्टिव बना बना के इन्वर्टेबल निकालना पॉसिबल है? नहीं है पॉसिबल। तो, तो बिना बाइजेक्टिव बनाए हुए एक तरीका है कि आप निकाल सकते हैं। वो क्या तरीका है सर? तो कहा गया कि आप सब वैल्यू का अलग अलग प्रिंसिपल वैल्यू याद कर लीजिए। मतलब, मतलब साइन कहां से कहां के बीच इन्वर्टेबल है, तो कहा जाता है कि साइन माइनस नब्बे और प्लस नब्बे के बीच इन्वर्टेबल है। ओ साइन क्या बोले, माइनस नब्बे और प्लस नब्बे के बीच इन्वर्टेबल है। उसी प्रकार कॉस जीरो और एक सौ अस्सी के बीच इन्वर्टेबल है। यानी आपको ना यहाँ पे एक वैल्यू याद करना पड़ेगा, एक चार्ट पेपर याद करना पड़ेगा जो NCERT में लिखा हुआ है, साइन कॉस टेन का प्रिंसिपल वैल्यू जो आपको अभी हम दिखाते हैं। आप ध्यान से देखेंगे तो आपको मिलेगा, अभी ध्यान से देखिएगा तो मिलेगा, इसमें नहीं है शायद, चलिए कोई बात नहीं है, आपका NCERT में होगा, आप देख लेंगे, ठीक है, NCERT में होगा, ठीक है। चलिए आते हैं अपना टॉपिक पे। वहां पे लिखा होगा इस टाइप से, साइन इनवर्स फंक्शन का जो प्रिंसिपल वैल्यू है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच, फिर कॉस इनवर्स एक्स का होगा जीरो से पाई के बीच। इस टाइप से एक चार्ट बना होगा जिसको आप लोग क्या करेंगे, याद कर लेंगे, ठीक है, बन जाएगा। ओके, यहां तक कोई दिक्कत है? नहीं होना चाहिए। चलिए अभी हमने ये देखा इन्वर्टेबल फंक्शन साइन कॉस कैसे बनता है, उस पर थोड़ा सा फोकस किए और आपको यह बताएं कि आपको प्रिंसिपल वैल्यू याद होना चाहिए। किस किस का? छओ का, साइन का, कॉस का, टेन का, सेक का और कॉसेक का, ये याद कर लेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद थोड़ा सा देखिएगा एक चीज, जैसे हम लोग डिग्री में 30 डिग्री बोलते हैं, लेकिन यहाँ चलेगा रेडियन। क्या चलेगा? रेडियन, क्योंकि कोण को मेजर करने का बहुत सारा यूनिट है जिसमें से डिग्री, रेडियन बहुत सारा है, रोमर वगैरह, लेकिन हमको अभी काम करना है डिग्री और रेडियन पर। यानी 30 डिग्री को लोग कितना बोलता है, पाई बाई सिक्स रेडियन, 45 डिग्री, 60 degree, सबका रेडियन में वैल्यू है, जो आपको एक चार्ट अभी दिखाई दिया था हमको, आप देख सकते हैं, वो चार्ट यहाँ है, देख सकते हैं। 30 डिग्री पाई बाई सिक्स, पैंतालीस डिग्री पाई बाई फोर, साठ डिग्री पाई बाई थ्री, नब्बे डिग्री पाई बाई टू, एक सौ अस्सी को पाई, दो सौ सत्तर को थ्री पाई बाई टू, तीन सौ साठ को टू पाई। यानी अब आपको डिग्री में नहीं रेडियन में देगा, तो आप रेडियन में इसको याद कर लीजिएगा सब लोग, ठीक है। चलिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, नहीं है ना? चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं।
अब यहाँ पे ये याद कर लेंगे। अब दूसरी बात कि सर ये तो हुआ बेसिक बात, सब कुछ हो गया है, हो गया ना। अब बात करते हैं कि NCERT का क्वेश्चन कैसे बनेगा, फिर क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन कैसे बनेगा। चलिए आपको अब स्टार्ट कर रहे हैं थ्योरी, बढ़िया से ध्यान दीजिएगा। NCERT में थोड़ा टेढ़ा हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं। इनवर्स ट्रिगो फंक्शन का दो एक्सरसाइज है NCERT में। इनवर्स ट्रिगो फंक्शन का कितने एक्सरसाइज? दो एक्सरसाइज। पहले एक्सरसाइज का नाम प्यार से सुनिएगा, बहुत मजा आने वाला है, 2.1, और दूसरी एक्सरसाइज 2.2। ये दो एक्सरसाइज NCERT में है और आपको अभी हम एक एक्सरसाइज सिखाएंगे बनाना, कैसे बनेगा, कैसे क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा अभी के अभी, जस्ट देखिएगा। एक्सरसाइज 2.1 स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि बोर्ड में जितना भी ऑब्जेक्टिव आएगा ये चैप्टर केवल ऑब्जेक्टिव के लिए, मतलब सब्जेक्टिव 2.1 से नहीं आएगा, 2.1 से सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आएगा, 2.1 से केवल ऑब्जेक्टिव आएगा। ओके, चलिए 2.2 से सब्जेक्टिव जरूर आएगा और ऑब्जेक्टिव तो आ ही सकता है, ठीक है। कोई दिक्कत है किसी को बताइए, नहीं ना? चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। 2.1, 2.2 ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव दोनों, यानी इस चीज से आपको पता चल रहा है कि कौन एक्सरसाइज में कितना मेहनत करना और कितना देर मेहनत करना है, ठीक है। तो सर स्टार्ट करते हैं 2.1 कैसे बनेगा, ठीक। चलिए यहां तो कोई दिक्कत नहीं। एक्सरसाइज 2.1 में आपको क्वेश्चन मिलेगा ऐसे, sine inverse one by root two मिलेगा, tan inverse रूट थ्री मिलेगा, tan inverse वन, इस टाइप का। तो ऐसे ही सिखा देते हैं, सीख लीजिए, कुछ नहीं करना है आपको, क्या करना है, सोचना है, ऐसे सोचना है। साइन में, साइन इनवर्स का मतलब साइन में, साइन इनवर्स का मतलब साइन में, साइन में एक बटा रूट दो कितना डिग्री पर, तो आप सोचेंगे साइन में एक बटा रूट दो पैंतालीस डिग्री पर, और 45 डिग्री पर ना है, लेकिन रेडियन में पाई बाई फोर, मतलब इसका आंसर हो गया pi by four, answer complete हो गया। कोई ज्यादा इधर उधर नहीं करना क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऐसी बनाना। टेन इनवर्स रूट थ्री, तो आपको बस ये सोचना है कि टेन में रूट थ्री कितना डिग्री पर, तो आप बोलेंगे सर ये 60 डिग्री पर, और 60 डिग्री ना है रेडियन में pi by three radian answer.
टेन इनवर्स वन का मतलब हुआ कि टेन में वन कितना डिग्री पर, आप बोलेंगे 45 डिग्री। अब 45 डिग्री को पाई बाई फोर रेडियन बोलेंगे। बोलिए समझ में आया या नहीं आया? डालिए, समझ में आया या नहीं आया? आया होगा, ठीक है। आपको कोई टेंशन ले लेना, सारा टेंशन हम यहाँ सोल्व कर देंगे। समझ आ गया? तो ऐसे क्वेश्चन रहेंगे, बोलेंगे सर इतना हल्का नहीं, इसमें दो भाग में होगा, आपको समझाएं। चलिए अब समझते हैं, इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आराम से। अब साइन में ना माइनस में आ जाएगा, sine inverse minus one by root two, तो आंसर सर जो अभी प्लस में है वही क्या आ गया माइनस में, में आ गया माइनस में, तो आंसर क्या होगा? तो आप बोलेंगे सर माइनस बाहर निकल जाएगा, माइनस बाहर निकल गया और आंसर वही हो गया। यानी आप यहाँ पे समझें कि क्वेश्चन दो पार्ट में रहेगा। क्वेश्चन कितने पार्ट में रहेंगे? दो पार्ट में, एक प्लस में और दूसरा माइनस में। यानी टाइप ऑफ क्वेश्चन मैं बताऊं, मैं बताऊं type of question, type of question, type of question आपको दो पार्ट में टाइप्स मिलेंगे। एक, एक क्वेश्चन मिलेंगे पॉजिटिव एंगल वाला, पॉजिटिव एंगल वाला, दूसरा मिलेंगे निगेटिव एंगल वाला। उम्मीद करते हैं कि दिखाई दे रहा होगा, पॉजिटिव एंगल वाला, निगेटिव एंगल वाला। सर कैसे क्या करेंगे बताइए ना, बता रहे हैं। पॉजिटिव एंगल वाला मिलेगा तो कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट बना देना है। क्या करना है? डायरेक्ट बना देना है। मतलब सर, मतलब एग्जाम्पल दे रहे हैं, आप ध्यान से समझिएगा। जैसे अभी जस्ट दिए हैं, cos inverse one by two, positive में एंगल क्या है? पॉजिटिव में है, तो पॉजिटिव में डायरेक्ट बना दो, पॉजिटिव में डायरेक्ट बना दो। तो कॉस में एक बटा दो कितना डिग्री पर? आप बोलेंगे सर कॉस में एक बटा दो साठ डिग्री पर, और साठ डिग्री का मतलब pi by three, answer direct बोलेंगे पाई बाई थ्री, हो गया आंसर। तो सर जब क्वेश्चन में एंगल पॉजिटिव में हो तो डायरेक्ट ऐसे बना देंगे, कहीं कोई गलती नहीं होगी, पूरे NCERT नहीं, पूरे क्वेश्चन में बनाइए, कहीं गलती नहीं होगा, ठीक है। अब निगेटिव, अब यहां पे थोड़ा सा समझने वाली बात, ये भी आप जस्ट दो मिनट के बाद बोलेंगे और उसके बाद सारा NCERT का क्वेश्चन हम यहाँ पे बनवा देंगे आपको अभी के अभी। बस एकदम आराम से देखिए और प्यार से देखिए, और एग्जाम का तैयारी इतना बढ़िया ढंग से हो जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते। ये तीन महीना में पूरा NCERT खत्म करेंगे, फिर क्वेश्चन बैंक का सारा क्वेश्चन आपके सामने बनाएंगे विथ प्रूफ के साथ। ये 2012 में पूछा, ये 2015 में पूछा, ये 2022 में पूछा, ये 2024 में भी पूछेगा, 2023 में भी पूछा, मतलब पूरे चीज आपके प्रूफ के साथ बताएंगे। चलिए आइए, पॉजिटिव में कोई दिक्कत? जब एंगल पॉजिटिव हो तो डायरेक्ट बना देना है। डायरेक्ट कैसे बनाना है तो अभी सिखा दिए। चलिए, जब आपका थीटा निगेटिव हो, मतलब एंगल निगेटिव हो, तो आपको थोड़ा सा कंडीशन फंसेगा। कंडीशन क्या फंसेगा? कुछ भी नहीं फंसे, फंसेगा। अगर थीटा निगेटिव हो तो माइनस को बाहर निकाल दो। बोलेगा तो सर ये भी सिंपल हो गया, आप तो बोल रहे हैं कि माइनस के बाहर निकाल दो। ए, मतलब एग्जाम्पल देते हैं, देखिएगा, जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल दे दिए, एग्जाम्पल दे दिए sine inverse minus one by root two, तो आप तुरंत बोलेंगे कि अच्छा थीटा निगेटिव है तो सर तो सिखाए हैं कि माइनस को बाहर निकाल दो, तो आप निकाल देंगे माइनस को बाहर, ओके। फिर बोलेंगे साइन में वन बाई रूट टू कितना पर, पैंतालीस पर, पैंतालीस मतलब पाई बाई फोर, यानी minus pi by four answer. आपका आंसर भी मिल जाएगा NCERT में, हर जगह सही है, कोई गलत है ही नहीं। बट यही देखा देखी से आप क्या करेंगे कि अगर कॉस में माइनस वन बाई टू है, आप भी बोलेंगे सर तो बोले हैं कि माइनस बाहर निकाल दो, माइनस बाहर निकाल देंगे, और एक बटा दो कितना, साठ, साठ मतलब पाई बाई थ्री। अब यहां पे मामला गया फंस, ये हो जाएगा गलत। अब बोले सर आपने बोला माइनस बाहर निकाल दो, यहां निकाला तो सही हो गया और यहां निकाला तो गलत हो गया, ऐसा क्यों? इसी को बताएंगे और एक्सरसाइज खत्म हो जाएगा बस। यानी सर कब क्या करेंगे क्लियर कीजिए, करते हैं क्लियर। आपको ना माइनस बाहर निकलेगा एकदम, कोई बेधड़क निकलेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तीन जगह ना माइनस बाहर नहीं निकलता। तो क्या होता है सर, तीन कौन जगह है, आप नोट में लिखिएगा, एकदम बेहतरीन बात है, मस्त बात है, आप नोट में लिखिएगा और आज के बाद कभी कोई दिक्कत नहीं। मक्खी बैठ गया क्या? नोट में लिखिएगा, नोट में, नोट में क्या लिखने वाले हैं आप, तीन जगह माइनस बाहर नहीं निकलता, वो जगह तीन कौन है सर? एक, कॉस के साथ, दूसरा इसी का उल्टा सेक के साथ, और तीसरा कॉट थीटा के साथ। यानी त्रिदेव साहब जो भी है, ये तीनों त्रिदेव, इसमें जो है माइनस बाहर नहीं निकलता है। तो ये कॉस सेक कॉट में माइनस बाहर नहीं निकलता है। यानी जब भी प्रश्न किसमें आ जाए, कॉस सेक कॉट, मैं दोबारा रिपीट करता हूं, तिवारा रिपीट करूंगा, लेकिन आप समझिए, कॉस थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा, ये तीनों में निगेटिव बाहर नहीं आता है, निगेटिव बाहर नहीं आता है। यानी जब क्वेश्चन में कॉस सेक कॉट हो तो निगेटिव को बाहर ना लाइएगा, अब बाकी बात हर जगह लाइए ना, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ये तीन जगह बाहर नहीं लाना है। तो सर बाहर नहीं लाएंगे तो करेंगे क्या? अब बता रहे एकदम ट्रिक कंसेप्ट एकदम डायरेक्ट परीक्षा में बन जाएगा। अगर ये तीन जगह थीटा निगेटिव में है, पॉजिटिव में कोई दिक्कत नहीं है, पॉजिटिव में कोई दिक्कत नहीं है सर, निगेटिव में दिक्कत है। तो निगेटिव अगर ये तीन जगह आ जाए तो अपना आंसर को ना नोट में, अपना आंसर को ना पाई में से आंसर घटा लेना। मतलब क्या सर कि अगर आंसर देना है, अगर ये तीनों में थीटा निगेटिव आया तो क्या करेंगे, माइनस तो बाहर निकालेंगे नहीं, तो करेंगे क्या, तो आप पाई में से अपना जो भी आंसर आएगा उसको घटा लेना है। बोलेगा जो भी आंसर मीन्स, अभी सिखा रहे हैं, सीखिए आराम से। किसमें से घटाना है, पाई में से। किसको, जब क्वेश्चन कथी में हो, कॉस सेक कॉट, उसमें भी थीटा माइनस में हो, यानी जब प्रश्न cos sec cot theta negative के साथ है, मतलब निगेटिव थीटा के साथ है, तो आप पाई में से क्या करोगे, घटा लोगे अपने आंसर को। जैसे एग्जांपल देंगे एकदम धड़ाक से समझेंगे, ठीक है। जैसे देते हैं, देखिए कॉस इनवर्स माइनस हाफ, देखिए कॉस में है ना क्वेश्चन, यहाँ माइनस बाहर नहीं निकालेंगे तो क्या करेंगे, सुनिएगा ध्यान से। कॉस में थीटा आ गया निगेटिव, तो क्या करेंगे, पहले आप ऐसे बोलेंगे कि कॉस में कितना डिग्री के मान हाफ, दिमाग में आएगा साठ डिग्री का, और साठ डिग्री मतलब पाई बाई थ्री, यानी आंसर तो एक तरह से पाई बाई थ्री है, लेकिन थीटा के वजह से नसाइल है, थीटा के वजह से नसाइल है। तीन जगह थीटा निगेटिव देखते दिमाग झन से आना चाहिए, वो अच्छा ये वाला कॉस आ गया वो वाला, तो जब आंसर देने लगेंगे तो ये आंसर रॉन्ग हो जाएगा, माइनस भी लगाएंगे तो भी रॉन्ग हो जाएगा। तो, तो पाई में से घटा लीजिए, जो आपका आंसर अभी तक यही ना था, pi minus pi by three, तीन को पाई में से एगो pi, two pi by three, right answer. उम्मीद करते हैं कि आप समझे होंगे, ठीक है। चलिए अगर आ जाए कल के दिन में ऐसा question, cos inverse minus one by root two.
कोई बोलेगा आंसर बताओ, आंसर बताओ, कमजोर लगेगा, माइनस बाहर निकालेगा, पाई बाई फोर बोल, बोल के बैठ जाएगा, गलत हो जाएगा। पहले आप ऐसा देखो, कॉस में निगेटिव आ गया ना, तो ये तीन रूट त्रिदेव पर आ गया। त्रिदेव में क्या होता है, पाई में से घटता है, क्या होता है, पाई में से घटता है। तो cos one by root two पहले सिंपली बोलेंगे 45 डिग्री मतलब pi by four, simply answer pi by four हो जाता, बट यहाँ थीटा निगेटिव है इसीलिए पाई में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे पाई बाई फोर, यानी पाई में से घटा लेंगे ना, चार को पाई में से एक पाई, three pi by four answer. उम्मीद करते हैं कि आप समझे होंगे, और समझे होंगे तो अभी जस्ट आपके सामने एक्सरसाइज निकालते हैं, आपको बनाना है मेरे साथ, ठीक है। चलिए एक्सरसाइज बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं ना? चलिए स्टार्ट करते हैं। और कल फिर एक्सरसाइज 2.2 बनेगा, फिर क्वेश्चन बैंक का सारा क्वेश्चन कराएंगे। अगर आप डेली 12 बजे जुड़ जाते हैं तो आपको NCERT एकदम हलवा लगेगा, हलवा, और उसको बना दीजिएगा, क्वेश्चन बैंक चून चून के बनाइएगा। एक बार जुड़ के देखिए, डेली 12 बजे आपको वीडियो मिलेगा, ठीक, दिन में, नो रात में नहीं, दिन में। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। ये स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये सब मान है, आपको पता है। आगे एक्सरसाइज 2.1, एक्सरसाइज आ गया 2.1। ये NCERT का सारा क्वेश्चन है, बाहर से क्वेश्चन नहीं दिए हैं, जो NCERT में है वही सब है। आप बनाएंगे मेरे साथ पूरे ईमानदारी से। पहला क्वेश्चन देखिएगा, दिखाई दे रहा है ना? दे रहा होगा, चलिए सब दिखाई देगा, नो टेंशन। पहला कहता है फाइंड प्रिंसिपल वैल्यू, आपको प्रिंसिपल वैल्यू बताना है। पहला क्वेश्चन क्या है बताइए, साइन इनवर्स माइनस में हाफ, बोल रहा है आंसर बोलो। पहला क्वेश्चन यही है, सेकेंडों में बोलेंगे नहीं बोलेंगे? हम बोले थे तीनों जगह माइनस आएगा तो घबराना है, बाकी जगह तो निकाल ही देना है। साइन है, साइन में कोई दिक्कत है नहीं ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, तो माइनस को बाहर निकाल दीजिए, माइनस बाहर आ गया। और साइन में एक बटा दो कितना डिग्री पर, आप बोलेंगे तीस, तीस मतलब पाई बाई सिक्स आंसर हो गया, minus pi by six answer. कहीं कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन में देखिए, दूसरा क्वेश्चन पहला कंप्लीट, दूसरा देखिए लिखा हुआ है कॉस इनवर्स रूट थ्री बाई टू, ऐसा लिखा है। सेकेंडों में आंसर बोलेंगे कॉस इनवर्स रूट थ्री बाई टू, मतलब बोल रहा है कि कॉस में रूट थ्री बाई टू कितना डिग्री पर, आप बोलेंगे तीस डिग्री पर, तीस मतलब पाई बाई सिक्स आंसर। तीसरा देखिए ना, सेकेंडों में बनेगा, मान याद रहना चाहिए, कॉसेक इनवर्स।
कॉसेक इनवर्स टू कितना डिग्री पर, फिर से आप बोलेंगे अच्छा कॉसेक में टू पूछ रहे हैं तो हम सोचेंगे कि कॉसेक में टू कितना, तो साइन तीस के मान हाफ तो ओकरे उल्टा तीस पर, तीस मतलब पाई बाई सिक्स, तीनों का पाई बाई सिक्स वो माइनस आ रहा है ना समझ में। उम्मीद करते हैं कि आपको बनेगा और समझ में भी आएगा। तीन के बाद चार देखिए ना सब बन जाएगा। चार क्या कहता है, tan inverse minus root three. हमने आपको सिखा रखा है कि केवल तीन जगह माइनस आएगा तो घबराना है, बाकी बाद डायरेक्ट बना देना है। घबराना मतलब पाई में से घटाना, ठीक है। Tan inverse minus root three, tan में माइनस से कोई मतलब नहीं है, बाहर निकल जाएगा बेचारा है माइनस। अब सोचेंगे टेन में रूट थ्री कितना डिग्री पर, अब झट से बोलेंगे साठ डिग्री पर, साठ डिग्री मतलब पाई बाई थ्री, बस हो गया minus pi by three answer. लग रहा है कि ट्वेल्थ का प्रश्न है, नहीं ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, ट्वेल्थ का ही प्रश्न है, ऑब्जेक्टिव है। पांच नंबर देखिएगा, कॉस इनवर्स माइनस में है, देखिए इसको समझना है। Cos inverse minus half, cos में माइनस आ गया, ब्रेक लगाइए, कॉस में माइनस आ गया मतलब त्रिदेव वाला आ गया। तो देखिए त्रिदेव साहब को कैसे बनाएंगे, पहले तो सिंपल आंसर लिखेंगे, कॉस में एक बटा दो कितना डिग्री पर, आप तुरंत बोलेंगे साठ डिग्री पर मतलब पाई बाई थ्री। हम बोलेंगे कॉस में निगेटिव है तो सर सिखाए हैं पाई में से घटा लीजिए, तीन को पाई में से एक पाई, टू पाई बाई थ्री, नहीं चलेगा <clears throat> चलेगा ना, ओके <clears throat> कोई दिक्कत नहीं। पाँच नंबर हो गया कंप्लीट। छः नंबर पे आइए, कहीं से कोई दिक्कत नहीं बचेगा। छः नंबर को अब बनाना पड़ेगा, टेन इनवर्स माइनस वन है, आप नहीं बोलेगा माइनस पाई बाई फोर पैंतालीस पर, ऐसे ही बनेगा ऑब्जेक्टिव। छः हो गया। सात ये देखिए, सात को देखिएगा प्यार से, सेक इनवर्स दो by root three, sec inverse दो बाई रूट थ्री, यहाँ प्लस में थीटा जब प्लस में तो नो प्रॉब्लम, थीटा जब पॉजिटिव हो तो नो प्रॉब्लम। तो डायरेक्ट बोलेंगे कि सेक में दो बाई रूट थ्री कितना पर, सेक कॉस का उल्टा है तीस पर, कॉस तीस का मान होता है दो बाई रूट थ्री, उसी यही तीस पर है, उसका उल्टा है तीस मतलब पाई बाई सिक्स हो गया। चलिए ये छः सात हो गया। आठ में आइए, आठ में है कॉट इनवर्स।
Root three. Theta positive देखे कोई डर नहीं, थीटा पॉजिटिव देखे कोई डर नहीं, डायरेक्ट सोचेंगे। <clears throat> कॉट इनवर्स में रूट थ्री कितना डिग्री पर, तीस डिग्री पर, ठीक है। क्या है कि टेन तीस का मान होता है वन बाई रूट थ्री, तो उल्टा रूट थ्री यानी तीस, तीस मतलब पाई बाई सिक्स, मान तो याद होना चाहिए। ओके, आइए आठ तक हो गया कंप्लीट, आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ते हैं, आप देखते रहेंगे। देखिए आ गया नौ से बारह जो भी है। नौ नंबर देखिए, कहता है कॉस इनवर्स माइनस में वन बाई रूट टू, सब क्वेश्चन बना देंगे आप। कॉस में माइनस आया, त्रिदेव वाला क्वेश्चन है, मतलब पाई में से घटना पड़ेगा। तो कॉस इनवर्स को पहले सिंपल आंसर 45, कॉस में कितना, कॉस कितना डिग्री पर वन बाई रूट टू, आप बोलेंगे 45 मतलब pi by four, simple. But minus देख के क्या करना पड़ेगा, पाई में से घटाना पड़ेगा पाई बाई फोर, चार गो पाई में से एगो pi, three pi by four answer. Cos में नेगेटिव है तो कॉस से कॉट में ऐसा करना पड़ता है, आपको पता है। नौ के बाद दस में आ जाइए, cosec inverse minus root two, सबको पता है कॉसेक में माइनस हमारा कोई मतलब नहीं, हमको तीन से मतलब है। कॉसेक कॉट, यह कॉसेक डायरेक्ट माइनस बाहर निकलेगा माइनस, आ कॉसेक में रूट टू कितना डिग्री पर 45, मतलब पाई बाई फोर, इसका भी आंसर होगा माइनस पाई बाई फोर। अब आ जाइए दस के बाद ग्यारह नंबर, ग्यारह बनाना नहीं है, बन गया। टेन इनवर्स वन मतलब टेन कितना में वन, तो पैंतालीस मतलब पाई बाई फोर। ग्यारह भी बन गया सर, नहीं नहीं अभी इसमें लंबा है ना, ओ ठीक है ठीक है, देख लेते हैं देख लेते हैं। ये है टेन इनवर्स वन, उसके बाद क्या है कॉस इनवर्स माइनस हाफ, बहुत अच्छा, कुछ नहीं है हल्का है बस जोड़ दिया है। Sine inverse minus half, sine inverse one, cos inverse minus half, sine inverse minus half. देखिए बनाएंगे, टेन इनवर्स वन को सब जानता है, टेन कितना में एक, तो आप बोलेंगे पैंतालीस मतलब पाई बाई फोर में एक, okay. Plus cos inverse minus में हाफ, कॉस में हाफ आ गया तो इसको ऐसे बनाएंगे, कॉस में कितना डिग्री पर आधा मतलब हाफ, आप बोलेंगे साठ पर, साठ पर, तो साठ पर तो वो साठ पाई में से घटेगा, यानी pi minus pi by three, okay, pi में से घटा पाई बाई थ्री क्योंकि कॉस में निगेटिव आएगा तो पाई में से घटाना पड़ेगा। प्लस साइन में निगेटिव आए तो नो प्रॉब्लम, माइनस बाहर निकल गया, पाई बाई सिक्स तीस का, साइन कितना का मान एक बटा दो, साइन तीस का पाई बाई सिक्स माइनस निकल गया बाहर। देखिए पाई बाई फोर प्लस तीन को पाई में से एगो pi, two pi by three minus pi by six, लघुत्तम ले लेंगे बारह हो जाएगा, चार तिहाई बारह, थ्री पाई, तीन चौका आठ पाई, तीन चौका आठ पाई, छः दूना दो पाई, तो कितना हो जाएगा नौ पाई ना, नौ पाई बटाए बारह, तीन चौका बारह, तीन तिहाई नौ, आंसर आ गया थ्री पाई बाई फोर। बस जल्दी से आप नोट कर लेंगे, three pi by four answer आ गया। स्क्रीनशॉट लीजिए ना जल्दी से, कोई दिक्कत नहीं होगा, कहीं दिक्कत नहीं होगा। अगर आप स्टार्टिंग से वीडियो देख रहे होंगे तो आपको लग गया होगा कि मुश्किल से दस मिनट का थ्योरी कंप्लीट है। हम आपको बोल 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 के ज़्यादा बार बोले हैं समझाने के लिए। ओके, चलिए ये आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब आएंगे हम लोग बारह नंबर पर, कर लिए होंगे या स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। Cos inverse half plus two sine inverse ये भी half, cos inverse half plus two sine inverse half, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से। थीटा पॉजिटिव है तो, तो दिक्कत ही नहीं है, डायरेक्ट कॉस में हाफ यानी आधा कितना डिग्री पर, आप बोलेंगे साठ, साठ मतलब पाई बाई थ्री हो गया। प्लस है तो प्लस, टू है तो टू उतार दिए। और साइन इनवर्स इसका क्या मतलब होता है, साइन इनवर्स हाफ का मतलब क्या होता है कि साइन में कितना पर हाफ, आप बोलेंगे तीस, तीस मतलब पाई बाई सिक्स, दो तिहाई, pi by three plus pi by three, two pi by three answer हो जाएगा। समझ में आया? Pi by three plus pi by three मतलब टू पाई बाई थ्री। बारह नंबर भी हो गया कंप्लीट, शायद तेरह चौदह क्वेश्चन होगा, ज्यादा नहीं होगा। बस आ गया। साइन इनवर्स एक्स बराबर वाई, तो प्रिंसिपल वैल्यू अगर याद है, जो याद किए हैं तो हो जाएगा। साइन का प्रिंसिपल वैल्यू ये देखिए, देखिए यहाँ पे समझना है, माइनस पाई बाई टू से बड़ा और पाई बाई टू या टू से छोटा, माइनस पाई बाई टू से बड़ा, पाई बाई टू से। अब बच्चा ना फिफ्टी परसेंट बच्चा यहाँ कंफ्यूजन हो जाएगा प्यार से। ये ऑप्शन बी के तरफ भी बच्चा कंफ्यूजन रहेगा और डी के तरफ भी, दोनों क्लियर करते हैं। इसका प्रिंसिपल वैल्यू आप याद करेंगे तो ऐसे लिखा होगा साइन इनवर्स का, व्हाइट दिखाई दे रहा है, माइनस पाई, चलिए।
समझिएगा, साइन इनवर्स एक्स का जो प्रिंसिपल वैल्यू है लिखल होगा इसे माइनस पाई बाई टू और प्लस पाई बाई टू के बीच, और ये वाला ब्रैकेट बच्चा को समझना है, ये आप ये मत समझिए कि बड़ी ब्रैकेट, ये ट्वेल्थ के मैथ में इसको बोलते हैं क्लोज इंटरवल। क्या बोलते हैं? Close interval, closed interval. और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है लेकर। क्या मतलब होता है चला? लेकर, यानी माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू को लेकर, मतलब उस साथ चलेगा। और अगर यही ऐसा होता माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू, किताब में ई वाला जब ब्रैकेट यूज होगा, ये छोटी ब्रैकेट नहीं है, ये मैथ में है ओपन इंटरवल। ओपन इंटरवल मतलब खुली श्रृंखला, इसका मतलब होता है छोड़कर। क्या बोले? छोड़कर। तो साइन में लेकर मतलब माइनस नब्बे को लेकर, तो लेकर मतलब ई वाला आएगा क्योंकि माइनस नब्बे से बड़ा और उसके बराबर मतलब उसको लेकर, आई डायरेक्ट कहता है माइनस नब्बे से बड़ा, यानी ऑप्शन बी सही होगा, बी। ओके, कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है, माइनस बी लेकर। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला चौदह नंबर यही ना है, देखिए वो आ गए हम लोग, यही है question, tan inverse root three minus sec में। देखिए question, tan inverse root three minus sec inverse minus में रूट टू, माइनस में two, tan inverse root three minus sec inverse minus two का मान, टेन इनवर्स रूट थ्री का मतलब हम डायरेक्ट बोल सकते हैं कि टेन में रूट थ्री कितना डिग्री, आप बोलेंगे साठ डिग्री। साठ डिग्री मतलब pi by three, pi by three minus sec inverse two, यहां लगा दीजिए ब्रैकेट। क्यों लगाएंगे ब्रैकेट? क्योंकि सेक कॉस कॉट में लफड़ा है, माइनस आए तब पाई में से घटेगा। सेक में दो कितना डिग्री पर, आप सोचिए वन बाई टू साठ डिग्री पर ना होता है, वन बाई टू कॉस में साठ डिग्री पर होता है, उसी का उल्टा है तो साठ ही होगा, तो साठ होगा तो साठ मतलब पाई बाई थ्री, लेकिन माइनस है इसलिए पाई में से घटाएंगे, pi minus by three, pi by three minus तीन को पाई में से by two pi by three.
पाई माइनस टू पाई, अर्थात आ जाएगा एगो पाई में से दो गो पाई, तो माइनस पाई बाई थ्री का जो है आंसर हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन सही है, माइनस पाई बाई थ्री। ठीक है, तो आपका ये एक्सरसाइज द एंड हो गया है। आप अब क्या कीजिए, घर पे जाइए, NCERT बनाइए, पूरा NCERT बन जाएगा। एक्सरसाइज कितना बोले, एक्सरसाइज 2.1 कंप्लीट। अगर आप कल पढ़ेंगे, कल 12 बजे आपको डेली जुड़ जाना है, तो एक्सरसाइज 2.2 भी सीख जाएंगे। फिर उसके बाद क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन भी कर लेंगे, और ऐसे ऐसे करके 4 से 5 क्लास में पूरे यूनिवर्सिटी के ऊपर तगड़ा कमांड बना लेंगे, फिर और आगे बढ़ जाएंगे। और किन्हीं लोग को पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से आप ले सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डलवा दिया जाएगा और आप वहां से ले सकते हैं और जुड़ सकते हैं हमारे चैनल से। आपको मैं बता दूं कि अगर आप बिहार बोर्ड में ट्वेल्थ का तैयारी कर रहे हैं, टेंथ का तैयारी कर रहे हैं, तो ये चैनल आपके लिए एकदम बेस्ट है। आप एक बार जुड़ के देखिए और कंटेंट को ना कंपेयर करके देखिए, कितना आसान से कितना चीज़ों को आपको हम आसानी से आसानी भाषा होता है वो समझाने का प्रयास करते हैं। बस दिक्कत यह है कि आप रेगुलर जुड़िए और विश्वास बनाइए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। और कैसा लगा इसको comment बॉक्स में जरूर डालेंगे और डेली 12 बजे वीडियो देख लेंगे। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही।